Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस महत्वपूर्ण लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे 17 सितंबर 2023 के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ईडी के प्रभारी निदेशक कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा राहुल नवीन। तो दोस्तों, राहुल नवीन संजय मिश्रा जी के स्थान पर प्रभारी निदेशक बने हैं ईडी के। ऑप्शन की बात करें तो रजनीश कुमार अभी हाल ही में मास्टर कार्ड इंडिया के अध्यक्ष बने हैं और सिंधु गंगाधरन नैसकॉम की उपाध्यक्ष बनी है। दोस्तों, राहुल नवीन उन्नीस सौ तिरानवे बैच के भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी हैं और उन्हें अब ईडी के प्रभारी निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। उन्होंने संजय मिश्रा जी का स्थान लिया है जो कि 15 सितंबर 2023 को रिटायर्ड हो गए हैं, यानी उनका कार्यकाल समाप्त हो गया है। संजय मिश्रा ने लगभग 4 साल 10 महीने तक ईडी के निदेशक के रूप में काम किया है। दोस्तों, संजय मिश्रा जी का जो कार्यकाल लगातार बढ़ाया जा रहा था सरकार के द्वारा, उसको लेकर कई विवाद पैदा हो गए थे, इसलिए अब उनके कार्यकाल को 15 सितंबर को समाप्त किया गया है। अब उनके स्थान पर राहुल नवीन प्रभारी निदेशक बने हैं। बात करते हैं ईडी की, यानी इनफोर्समेंट डायरेक्टरेट की। इसे प्रवर्तन निदेशालय के नाम से भी जाना जाता है। इसका गठन हुआ था 1 मई 1956 को, दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है और यह वित्त मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है। दोस्तों, ईडी का काम होता है गलत तरीके से कमाए गए धन पर छापेमारी करना, ठीक है, यानी कि जो गलत तरीके से धन कमाया जाता है उस पर छापेमारी करने का काम कौन करता है? ईडी करता है। हाल ही में की गई कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां डिस्कस करते हैं। तो महिला फैशन ब्रांड डब्लू ने अनुष्का शर्मा को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। नीरज मित्तल ने दूरसंचार विभाग के सचिव के रूप में अभी हाल ही में कार्यभार संभाला है। डॉक्टर वसुधा गुप्ता ने आकाशवाणी और समाचार सेवा प्रभाग की प्रधान महानिदेशक का पदभार ग्रहण किया है। आर माधवन अभी हाल ही में एफ टी I I Pune के अध्यक्ष बने हैं। मनीष देसाई ने प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी पी आई बी का महानिदेशक का कार्यभार संभाला है। स्वराज ट्रैक्टर के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? एम एस धोनी बने हैं। जया वर्मा सिन्हा अभी हाल ही में रेलवे बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष बनी है। तो ये हैं अभी हाल ही में की गई कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां। दोस्तों, आप इस पूरे लेक्चर को लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। PDF के लिए आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम पर जाना है, Studykar ऑफिशियल सर्च करना है तो आपको हमारा चैनल मिल जाएगा और अगर आप उसे ज्वाइन करते हैं तो आपको PDF भी मिल जाएंगे। दोस्तों, लेक्चर पसंद आता है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। अगला क्वेश्चन है, वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस के 14वें संस्करण की शुरुआत कहाँ हुई है?
आंसर हो जाएगा नवी मुंबई में। तो दोस्तों, वर्ल्ड स्पाइस कांग्रेस का चौदहवां संस्करण कहां आयोजित किया जा रहा है? नवी मुंबई में आयोजित किया जा रहा है। इस कार्यक्रम का आयोजन स्पाइस बोर्ड इंडिया के द्वारा किया जा रहा है और दोस्तों मसाला व्यापार संगठन इसमें शामिल हो रहे हैं। इसके अलावा कुछ ऑफिसर्स भी इसमें शामिल हो रहे हैं और जी ट्वेंटी देशों के जो तकनीकी विशेषज्ञ हैं वो भी इस कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं। दोस्तों, इस कांग्रेस में न्यू टेक्नोलॉजी और समाधानों पर एक प्रदर्शनी भी आयोजित की गई है। तो ये जो कांग्रेस आयोजित की गई है इसमें मसालों से संबंधित चर्चा की गई है। हाल ही में हुए कुछ प्रमुख सम्मेलन डिस्कस करते हैं। तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है। बीसवां आसियान भारत शिखर सम्मेलन जकार्ता इंडोनेशिया में आयोजित किया गया था। तैंतालीसवां आसियान शिखर सम्मेलन जकार्ता इंडोनेशिया में आयोजित किया गया है। नौवां राष्ट्रमंडल संसदीय सम्मेलन उदयपुर राजस्थान में आयोजित किया गया है। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में किया गया है। पारंपरिक औषधि वैश्विक शिखर सम्मेलन का आयोजन गांधीनगर गुजरात में किया गया है। सेमिकॉन इंडिया प्रदर्शनी गांधीनगर गुजरात में आयोजित की गई है। इसके अलावा हेली शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन खजुराहो मध्य प्रदेश में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस धर्म के लोगों का नया साल रोश हसाना शुरू हुआ है? आंसर हो जाएगा यहूदी। तो यहूदी धर्म का नया साल शुरू हुआ है, नाम क्या है इसका? रोश हसाना। दोस्तों याद रखिएगा, यहूदी धर्म को सबसे अधिक मानने वाले लोग किस देश में रहते हैं? इजराइल में रहते हैं। रोश हसाना की बात करें तो यह यहूदी लोगों का नया साल है और बाइबल के इतिहास में रोश हसाना वही दिन है जब एडम को पहला आदमी बनाया गया था, यानी कि जीवन की शुरुआत इसी दिन से मानी जाती है यहूदी धर्म के अनुसार। दोस्तों, इस पवित्र दिन में यहूदी लोग प्रार्थना करते हैं और यहूदी कैलेंडर के अनुसार यह आमतौर पर सितंबर या अक्टूबर में मनाया जाता है। 2023 में रोश हसाना 15 सितंबर को सूर्यास्त से शुरू हुआ है और 17 सितंबर को यह सूर्यास्त पर समाप्त हो जाएगा। यहाँ पर बात आई है नए साल की, तो भारत में मनाए जाने वाले नौ वर्ष डिस्कस करते हैं। तो जो नवरेह है ये कश्मीरी नववर्ष के रूप में मनाया जाता है। गुड़ी पड़वा हिंदू नव संवत्सर प्रारंभ के दिन मनाया जाता है और खासकर ये महाराष्ट्र में मनाया जाता है। उगादी आंध्र प्रदेश, तेलंगाना और कर्नाटक का नया साल होता है। पोहेला बोईसाख यह बंगाली कैलेंडर का पहला दिन होता है और जुड़ शीतल यह त्योहार मैथिली नववर्ष के रूप में मनाया जाता है। इसके अलावा चेटीचंड सिंधी समुदाय का नववर्ष होता है और नवरोज पारसी समुदाय का त्योहार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोज वेटलैंड किस राज्य में स्थित है जहां पर मोटर चालित नौकाओं पर रोक लगा दी गई है?
आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में। तो दोस्तों, भोज वेटलैंड मध्य प्रदेश में स्थित है और इसमें अभी हाल ही में क्रूज जहाजों और मोटर चालित नौकाओं पर रोक लगा दी गई है। और ये रोक किसने लगाई है? एनजीटी ने, यानी राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने। दोस्तों, भोज वेटलैंड की बात करें तो इसे भोपाल झील के नाम से भी जाना जाता है और यह एक रामसर साइट है। इस भोज वेटलैंड में दो प्रकार की झीलें हैं। एक झील है अपर लेक और दूसरी है लोअर लेक। तो जो अपर लेक है, इसका निर्माण ग्यारहवीं शताब्दी में किया गया था कोलांस नदी पर मिट्टी का बांध बनाकर, और जो लोअर लेक है इसका निर्माण लगभग 200 साल पहले हुआ था। दोस्तों, बात करते हैं एनजीटी की, तो इसे बोला जाता है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल या राष्ट्रीय हरित अधिकरण। इसकी स्थापना 18 अक्टूबर 2010 को हुई थी। इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं प्रकाश श्रीवास्तव। इसका उद्देश्य है पर्यावरणीय मुद्दों का तेजी से निपटारा करना। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में है। और दोस्तों, इसमें जो पर्यावरण से संबंधित मुद्दे होते हैं उनको छह महीने के अंदर निपटाया जाता है। यह इसकी विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा इलेक्ट्रिक व्हीकल नीति 2.0 पेश की गई है? आंसर हो जाएगा दिल्ली के द्वारा। तो दोस्तों, दिल्ली के द्वारा अभी हाल ही में इलेक्ट्रिक व्हीकल नीति 2.0 को पेश किया गया है और इस नीति का जो उद्देश्य है वो है स्वच्छ ऊर्जा को बढ़ावा देना। दोस्तों, इस नीति में इलेक्ट्रिक वाहन को प्राथमिकता दी जाएगी। बात आई है दिल्ली की, तो यहाँ के उपराज्यपाल हैं विनय कुमार सक्सेना, मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल जो कि आम आदमी पार्टी से रिलेटेड हैं। विधानसभा की यहाँ पर 70 सीटें हैं, लोकसभा की 7 सीटें हैं और राज्यसभा की 3 सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व रोगी सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है, यानी कि वर्ल्ड पेटेंट सेफ्टी डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? आंसर हो जाएगा 17 सितंबर को। तो विश्व रोगी सुरक्षा दिवस हर साल 17 सितंबर को मनाया जाता है। दुनिया भर में रोगी सुरक्षा के महत्व पर जोर देने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। 2023 की थीम याद रखिएगा, engaging patents for patent safety. मई 2019 में विश्व रोगी सुरक्षा दिवस की स्थापना की गई थी। दोस्तों, सितंबर माह में अब तक मनाए गए कुछ प्रमुख दिवस डिस्कस करते हैं। तो 1 से 7 सितंबर तक राष्ट्रीय पोषण सप्ताह मनाया गया है। 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस, 5 सितंबर को शिक्षक दिवस और 5 सितंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय दान दिवस मनाया गया है। इसके अलावा 7 सितंबर को ब्राजील का स्वतंत्रता दिवस, 8 सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस, 8 सितंबर को विश्व भौतिक चिकित्सा दिवस और 8 सितंबर को ही विश्व फिजियोथेरेपी दिवस और 9 सितंबर को वर्ल्ड फर्स्ट एड डे मनाया गया है। 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस, 11 सितंबर को राष्ट्रीय वन शहीद दिवस और 11 सितंबर को 9/11 स्मृति दिवस मनाया गया है। इसके अलावा 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस, 15 सितंबर को राष्ट्रीय इंजीनियर दिवस और 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया गया है। तो ये है सितंबर माह में अब तक मनाए गए कुछ प्रमुख दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अशोक लीलैंड ने बस प्लांट स्थापित करने के लिए किस राज्य सरकार के साथ समझौता किया है? आंसर हो जाएगा इसका उत्तर प्रदेश। तो अशोक लीलैंड के द्वारा उत्तर प्रदेश की सरकार के द्वारा एक समझौता किया गया है, जिसमें हिंदुजा समूह की जो प्रमुख कंपनी है अशोक लीलैंड, उसके द्वारा 1000 करोड़ रुपए के निवेश से उत्तर प्रदेश में बस बनाने का कारखाना स्थापित किया जाएगा और इस कारखाने में पर्यावरण अनुकूल परिवहन व्यवस्था पर विशेष जोर दिया जाएगा, यानी ऐसे वाहन तैयार किए जाएंगे जो कि पर्यावरण के अनुकूल होंगे। इसकी शुरुआत में 2500 बसों का सालाना उत्पादन किया जाएगा। धीरे-धीरे इसकी क्षमता को बढ़ाया जाएगा और फिर इसकी क्षमता को 5000 बसों तक ले जाने की योजना है। और यह अशोक लेलैंड का भारत में सातवां वाहन संयंत्र होगा। तो ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बात आई है उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट current affairs डिस्कस करते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार की कैबिनेट ने 18 अटल आवासीय स्कूलों को अभी हाल ही में मंजूरी दी है। उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा अयोध्या में मंदिर संग्रहालय बनाया जाएगा, यानी कि टेम्पल म्यूजियम बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार गोंडा में बनटांगिया ग्राम प्रशिक्षण केंद्र स्थापित करेगी। उत्तर प्रदेश के अयोध्या में 8 सितंबर को सरयू नदी में जटायु क्रूज सेवा शुरू हुई है। तो ये हैं कुछ उत्तर प्रदेश से related current affairs. Next question है, किस राज्य सरकार ने सितंबर 2023 में सर्विस सेक्टर पॉलिसी को मंजूरी दी है? आंसर हो जाएगा उत्तराखंड। तो दोस्तों अभी हाल ही में उत्तराखंड की सरकार के द्वारा सर्विस सेक्टर पॉलिसी को मंजूरी दी गई है और इस पॉलिसी के माध्यम से उत्तराखंड में 20 लाख रोजगार के अवसर सृजित करने और 10 लाख वर्कर्स के कौशल विकास का लक्ष्य रखा गया है। और दोस्तों इस पॉलिसी के माध्यम से जो उत्तराखंड के यूथ हैं उन्हें रोजगार का रास्ता खुलेगा और पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। बद्रीनाथ धाम में दीवारों और मार्गों पर इतिहास और पौराणिक गाथाओं पर आधारित विशेष प्रकृति की कलाकृतियां और मूर्तियां लगेंगी, जिससे युवाओं को रोजगार मिल सकेगा। तो दोस्तों इस प्रकार की पॉलिसी लाई गई है उत्तराखंड सरकार के द्वारा। बात आई है उत्तराखंड की, तो इसकी स्थापना 9 नवंबर सन 2000 को हुई थी। देहरादून इसकी कैपिटल है। मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, राज्यपाल हैं गुरमीत सिंह। यहाँ पर 70 विधानसभा की सीटें हैं, राज्यसभा की 3 सीटें हैं और लोकसभा की 5 सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा के क्षेत्र में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है?
आंसर हो जाएगा नजमा अख्तर को। तो दोस्तों, अभी हाल ही में नजमा अख्तर को लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है एजुकेशन के फील्ड में। तो making India employable conference and award समारोह में एजुकेशन के फील्ड में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से नजमा अख्तर को सम्मानित किया गया है। नजमा अख्तर जामिया मिलिया इस्लामिया की वाइस चांसलर हैं और ये जो जामिया मिलिया इस्लामिया है यह एक यूनिवर्सिटी है और यह दिल्ली में स्थित है। दोस्तों, नजमा अख्तर को शिक्षा को रोजगार से जोड़ने के महान प्रयासों के लिए यह सम्मान दिया गया है। अब यहाँ पर बात आई है पुरस्कार की या सम्मान की, तो 2023 के कुछ प्रमुख पुरस्कार डिस्कस करते हैं, जैसे मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार 2023 उत्साह पटनायक को दिया गया है। दूसरा लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2023 आशा भोसले जी को दिया गया है। इसके अलावा 28वां देवी शंकर अवस्थी स्मृति सम्मान सुजाता को दिया गया है, उनकी पुस्तक आलोचना का स्त्री पक्ष के लिए। एबेल प्राइज 2023 लुइस ए कैफेरेली को दिया गया है, जो कि अर्जेंटीना के हैं। मार्कोनी प्राइज 2023 प्रोफेसर हरि बालकृष्णन को दिया गया है। इसके अलावा प्रिट्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 सर डेविड एलन चिपरफील्ड को दिया गया है। और बत्तीसवां सरस्वती सम्मान 2022 तमिल लेखक शिवा शंकरी को दिया गया है, उनकी पुस्तक सूर्यवंशम के लिए। तो ये हैं दोस्तों 2023 के कुछ प्रमुख पुरस्कार। आज का लास्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के सेना प्रमुख को भारत प्रशांत सेना प्रमुख सम्मेलन में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया है? आंसर हो जाएगा बांग्लादेश। तो दोस्तों, भारत ने अभी हाल ही में बांग्लादेश के सेना प्रमुख को भारत प्रशांत सेना प्रमुख सम्मेलन में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया है और उन्होंने यह आमंत्रण स्वीकार भी कर लिया है। बांग्लादेश सेना के प्रमुख जनरल कौन है? एस ए सफीउद्दीन अहमद। तो उन्होंने यह आमंत्रण स्वीकार किया है। दोस्तों, यह जो सम्मेलन है यह नई दिल्ली में 25 से 27 दिसंबर तक आयोजित किया जाएगा। तो इसमें बांग्लादेश के सेना प्रमुख भी शामिल होंगे। इसके अलावा 30 देशों के जो सेना अधिकारी हैं वो इसमें भाग लेंगे। बात आई है बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश को दोस्तों जी ट्वेंटी सम्मेलन हुआ था जो अभी हाल ही में, उसमें इनवाइटेड कंट्री के रूप में भी शामिल किया गया था। इसके अलावा बांग्लादेश के प्राइम मिनिस्टर कौन है? तो उनका नाम है शेख हसीना। और यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? मोहम्मद शहाबुद्दीन। दोस्तों, बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका है। और बांग्लादेश का निर्माण कब हुआ था? 1971 में हुआ था। तो ये कुछ बेसिक जानकारी है बांग्लादेश से रिलेटेड। चलिए दोस्तों, अब हम कल के current affairs को रिवाइज करते हैं, फिर इसके बाद जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछेंगे जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है।
कल का पहला क्वेश्चन था, नंदिनी कृषक समृद्धि योजना किस राज्य में शुरू की गई है? उत्तर प्रदेश में। मास्टर कार्ड इंडिया के नए चेयरपर्सन कौन बने हैं? रजनीश कुमार। मुख्यमंत्री संपूर्ण पुष्टि योजना किस राज्य में शुरू की गई है? ओडिशा में। राष्ट्रीय इंजीनियर्स दिवस कब मनाया जाता है? 15 सितंबर को। 15 से 24 सितंबर तक दिव्य कला मेला कहां आयोजित किया जाएगा? वाराणसी में। किस राज्य ने फुटबॉल के विकास के लिए स्पेन की ला लीगा के साथ एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? पश्चिम बंगाल। पीएम मोदी ने किस राज्य में चौसठ सौ करोड़ से अधिक की रेलवे परियोजनाओं को समर्पित किया है? छत्तीसगढ़। हरियाणा सरकार ने किसे मनोरंजन नीति परिषद का अध्यक्ष बनाया है? मीता वशिष्ठ को। The autobiography of God को किसने लिखा है? लीना कुमार ने। OIML प्रमाण पत्र जारी करने वाला भारत कौन सा देश बन गया है? तेरहवां देश बन गया है। तो दोस्तों ये थे कल के current affairs के क्वेश्चन। आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम डिस्कस करेंगे भारत के प्रमुख स्टेडियम। स्टेडियम से रिलेटेड कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं, तो चलिए इसको डिस्कस करते हैं। शेर ए कश्मीर स्टेडियम श्रीनगर में है और ये क्रिकेट से रिलेटेड है। अरुण जेटली स्टेडियम नई दिल्ली में है, ये भी क्रिकेट से रिलेटेड है। सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर राजस्थान में है, ये क्रिकेट से रिलेटेड है। अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम लखनऊ में है और यह क्रिकेट से रिलेटेड है। इसके अलावा Buddh international circuit stadium formula one से रिलेटेड है और ये ग्रेटर नोएडा में स्थित है। ईडन गार्डन स्टेडियम कोलकाता में है और यह क्रिकेट का स्टेडियम है। चिन्ना स्वामी स्टेडियम क्रिकेट का स्टेडियम है, बेंगलुरु में स्थित है। ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम ये हॉकी से रिलेटेड है और नई दिल्ली में स्थित है। दोस्तों आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम जो कि सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है, यह कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों कल के current affairs में जो क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर था उत्तर प्रदेश। तो इसका आंसर उत्तर प्रदेश सभी ने दिया है। इसके अलावा एक और क्वेश्चन पूछा गया था कि पश्चिम बंगाल में कौन-कौन से राष्ट्रीय उद्यान है, तो कुछ ही लोगों ने इसका आंसर बताया है। तो आपसे जो बीच में क्वेश्चन पूछे जाएं उनके आंसर भी आप कमेंट बॉक्स में जरूर दिया करें। तो दोस्तों इसी प्रकार से आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। ईडी के प्रभारी निदेशक कौन बने हैं? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, वंदे मातरम।